Hello dear students, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is Encho and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं। आज इस लेक्चर के थ्रू हम एक नया टॉपिक नाइट्रोजन एटम में बेस शुरू करने जा रहे हैं, यानी कि हम उन कंपाउंड के बारे में स्टडी करने जा रहे हैं जिनमें नाइट्रोजन एटम डोनर की तरह बिहेव करते हैं। इस पूरे लेक्चर को हमने तीन पार्ट में बांटा है। पार्ट फर्स्ट में हम लोग नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड में किन किन थ्योरीज को यूज करके बेसिसिटी को डिटरमाइन किया जाता है ये सीखेंगे। इसी तरह पार्ट सेकंड में हम जो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन्स हैं उनमें बेसिसिटी को कंपेयर करेंगे और पार्ट थर्ड में हम ग्वानिडीन स्ट्रॉन्ग बेस क्यों होता है और इसकी और क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं वो डिस्कस करेंगे। इस वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर एसिड बेस वाली प्लेलिस्ट में एस I R यानी steric inhibition of resonance, S I P यानी स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ प्रोटोनेशन के दोनों वीडियोस को आप अच्छे से देख लीजिए। और आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इसका पार्ट वन डिस्कस करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जानेंगे नाइट्रोजनस कंपाउंड यानी ऐसे बेस जिसमें नाइट्रोजन डोनर एटम होता है उनमें हम बेसिक स्ट्रेंथ को किस तरह से कंपेयर करते हैं। इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम एक नाइट्रोजनस बेस को एज्यूम करते हैं, यानी हम एक ऐसे कंपाउंड को एज्यूम कर लेते हैं जिसमें नाइट्रोजन डोनर एटम होता है और जब इस कंपाउंड की रिएक्शन एक्वस मीडियम में करवाई जाती है तो एक्वस मीडियम में से ये कंपाउंड एक एच पॉजिटिव को एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, यानी कि ये कंपाउंड उसको अपने lone pair of electron donate करता है, जिससे नाइट्रोजन और एच के बीच में नए बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है। चूंकि यहाँ पर नाइट्रोजन एटम ने इलेक्ट्रॉन डोनेट करे हैं इसलिए ऐसे कंपाउंड को हम नाइट्रोजनस बेस कहते हैं। नाइट्रोजन एटम के इलेक्ट्रॉन डोनेशन के कारण इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है, इसे हम कॉन्जुगेट एसिड कहते हैं। अब इस बेस और इस कॉन्जुगेट एसिड के रिगार्डिंग बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ पर इम्पैक्ट जनरेट करते हैं। नाइट्रोजनस बेस यानी ऐसे कंपाउंड जिसमें नाइट्रोजन डोनर एटम की तरह बिहेव करता है उनकी बेसिसिटी कई फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। Number one, basicity directly proportional to electron density at N atom. उस एन एटम पर जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है उतनी वो आसानी से इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर पाता है और उतनी आसानी से ही प्रोटोनेशन हो जाता है और उसकी बेसिसिटी इंक्रीज हो जाती है। और जैसे ही बेसिसिटी इंक्रीज होती है उसकी के बी वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, जबकि पी के बी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। और प्रीवियस वीडियोस में हमने ये भी देखा है कि पी के बी वैल्यू और पी के ए वैल्यू एक दूसरे से कोरिलेट करती हैं और जैसे ही अच्छे बेस की पी के बी वैल्यू डिक्रीज होती है, अगर इसको हम पी के ए वैल्यू में एक्सप्रेस करें तो इसकी पी के ए वैल्यू इंक्रीज हो जाती है।
क्योंकि इसमें नाइट्रोजन डोनर एटम की तरह बिहेव करता है, इसलिए उस नाइट्रोजन पर परसेंटेज एस करेक्टर कम होने चाहिए, ताकि परसेंटेज एस करेक्टर अगर कम होंगे तो उससे उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी भी कम हो जाएगी। क्योंकि प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा है कि percentage S character directly proportional to electron negativity होते हैं, और जब ये करेक्टर कम होंगे उस नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाएगी और वो आसानी से इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर पाएगा। इसी तरह नाइट्रोजनस बेस में नाइट्रोजन एटम को बेटर डोनर बनाने के लिए यह भी जरूरी है कि उसका नाइट्रोजन एटम जो होता है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के थ्रू इफेक्टेड नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं वो माइनस आई या माइनस एम इफेक्ट शो करते हैं, जिससे नाइट्रोजन डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, और अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी तो उसकी बेसिसिटी या बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है। इसके बिल्कुल अपोजिट अगर नाइट्रोजन एटम पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हो, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ऐसे ग्रुप होते हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेशन करते हैं और ये electron donation plus I plus H और प्लस एम इफेक्ट के थ्रू कर सकते हैं, जिससे इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी और ये स्ट्रॉन्ग बेस बन जाएगा। प्रोटोनेशन रिएक्शन के दौरान बनने वाले कॉन्जुगेट एसिड की स्टेबिलिटी के बेस पे भी हम बेसिक स्ट्रेंथ को डिफाइन कर सकते हैं। जिस कंपाउंड में कॉन्जुगेट एसिड की स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा होती है उस कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ या बेसिसिटी उतनी ज़्यादा होती है, क्योंकि हर रिएक्शन या इक्विलिब्रियम इस चीज़ को चाहता है कि उसका प्रोडक्ट स्टेबल बने, और जब इसका कॉन्जुगेट एसिड स्टेबल होगा तो ये रिएक्शन जो है आगे के डायरेक्शन में प्रोसीड होगी, यानी इस रिएक्शन का जो रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन है वो इंक्रीज हो जाएगा, जिससे इसकी बेसिक स्ट्रेंथ या प्रोटोनेशन इंक्रीज हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मान लीजिए जो बेस है जिसने इलेक्ट्रॉन देने हैं, अगर उसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो गई तो इसका जो प्रोटोनेशन होगा, इलेक्ट्रॉन डोनेशन की जो कैपेसिटी होगी वो डिक्रीज हो जाएगी, यानी कि बेस की स्टेबिलिटी जो होती है वो बेसिसिटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जो बेस जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उसके इलेक्ट्रॉन डोनेशन की कैपेसिटी उतनी वीक हो जाएगी और वो उतना पुअर बेस हो जाएगा। इन सभी फैक्टर्स के अलावा बहुत सारे ऐसे और भी फैक्टर्स हैं जिस पे नाइट्रोजनस बेस की बेसिसिटी डिपेंड करती है, और इन सभी फैक्टर्स को इस वीडियो में अब हम वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो इसमें सबसे पहला फैक्टर हम लोग लेते हैं फॉर्मल चार्ज। अभी हमने देखा कि नाइट्रोजन को बेस बनने के लिए उस पर अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी लोन पेयर प्रेजेंट होना चाहिए या फिर उस पर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होना चाहिए। अगर किसी कंपाउंड के नाइट्रोजन पर जितना ज़्यादा फॉर्मल चार्ज होगा उस नाइट्रोजन एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उतनी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, और जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होगी वो नाइट्रोजन एटम उतना जल्दी और ज़्यादा H positive को इलेक्ट्रॉन देकर प्रोटोनेशन शो करेगा, यानी उसकी रिएक्शन की जो रेट होगी वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज होएगी। इस कारण से ऐसे नाइट्रोजनस कंपाउंड की बेसिसिटी यानी बेसिक स्ट्रेंथ भी इंक्रीज हो जाती है।
एग्जाम्पल नंबर वन, इस एग्जाम्पल में लेफ्ट हैंड साइड से अगर राइट हैंड साइड की तरफ जाते हैं तो कंपाउंड में फॉर्मल चार्ज इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि पहले कंपाउंड यानी अमोनिया में नाइट्रोजन न्यूट्रल होता है, दूसरे कंपाउंड में नाइट्रोजन पर माइनस वन चार्ज होता है और तीसरे कंपाउंड में नाइट्रोजन पर माइनस टू चार्ज होता है। और जैसे जैसे इन पर फॉर्मल चार्ज इंक्रीज होता है, इनके नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होने के कारण अब ये स्ट्रॉन्ग बेस बन जाते हैं और इनकी बेसिसिटी जो है इंक्रीज हो जाती है। इसी कारण से केबी वैल्यू इंक्रीज होती है, जबकि पीकेबी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। और अगर इसको हम पीकेए वैल्यू में एक्सप्रेस करें तो अगर बेसिसिटी बढ़ रही है तो उस कंपाउंड की पीकेए वैल्यू इंक्रीज होती है। इसका मतलब ये हुआ इसमें ये स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा, जबकि अमोनिया इसका वीकेस्ट बेस होगा। इसके इस रिजल्ट को हम इसकी पीके वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं। यहाँ पर एन एच नेगेटिव टू की पीके वैल्यू अवेलेबल नहीं है, तो इसको हम केवल इन दो की पीके वैल्यू से कोरिलेट करते हैं। जिस कंपाउंड की पीके वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड की बेसिसिटी उतनी ज़्यादा होती है। इसी कारण से अमाइड की पीके वैल्यू अमोनिया की पीके वैल्यू से ज़्यादा होने के कारण अमाइड अमोनिया के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्ग बेस होता है। और पीकेए के इस वैल्यू से हम एक चीज़ और कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर हमारे पास नेगेटिव मॉलिक्यूल या नेगेटिव एनायन है, वो अपने न्यूट्रल से हमेशा स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इसी तरह से इस एग्जाम्पल में भी लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ जाने पर नाइट्रोजन के ऊपर फॉर्मल चार्ज इंक्रीज हो रहा है, जो उसकी बेसिसिटी को इंक्रीज कर देता है। अब बात करते हैं एल्काइल अमीन्स की। अगर एल्काइल अमीन्स में फॉर्मल चार्ज जीरो होता है तो ऐसी कंडीशन में उस एल्काइल अमीन के नाइट्रोजन के साथ कितने एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, इस बेस पे उसकी बेसिक स्ट्रेंथ डिसाइड होती है। बेसिकली इसमें एल्काइल ग्रुप जो होते हैं वो सब्स्टिट्यूएंट की तरह काम करते हैं। किसी भी एल्काइल अमीन की बेसिक स्ट्रेंथ के लिए हमको तीन थ्योरीज की हेल्प लेनी पड़ती है। तो सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं अमोनिया और डिफरेंट एल्काइल अमीन्स को। यहाँ पे हमारे पास वन डिग्री, सेकेंड डिग्री और थर्ड डिग्री एल्काइल अमीन के साथ साथ अमोनिया दिया गया है और यहाँ पे आर ग्रुप से हमारा मतलब एल्काइल ग्रुप का है। अब बात करते हैं इनकी बेसिक स्ट्रेंथ की। इनकी बेसिक स्ट्रेंथ को एक्सप्लेन करने के लिए सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं इंडक्टिव इफेक्ट थ्योरी को। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग इन चारों कंपाउंड में से जिसके नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी वो इजीली इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर पाएगा, इजीली एच पॉजिटिव को एब्स्ट्रैक्ट कर पाएगा और स्ट्रॉन्ग बेस की तरह एक्ट करेगा। चूंकि यहाँ पर आर एल्काइल ग्रुप है, इसका मतलब ये हुआ इस एल्काइल ग्रुप के कारण जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट होंगे उतने ज़्यादा नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी।
जैसे यहाँ पर थर्ड डिग्री अमीन में तीन एल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए ये तीन साइड से इलेक्ट्रॉन को एन की तरफ डोनेट करेगा, जबकि इसमें एक एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है जो एक साइड से इलेक्ट्रॉन को इसमें नाइट्रोजन की तरफ डोनेट करेगा, जबकि अमोनिया में किसी भी तरह का एल्काइल ग्रुप नहीं है, इसलिए अमोनिया के नाइट्रोजन एटम पर किसी भी तरीके से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज नहीं हो सकती। अब जितनी ज़्यादा नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी वो कंपाउंड उतना जल्दी एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और स्ट्रॉन्ग बेस की तरह एक्ट करेगा। या हम ऐसा भी कह सकते हैं कि इस एग्जाम्पल में अगर R alkyl group plus I effect show करता है तो plus I effect directly proportional to basicity होता है, जिसमें जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप लगे रहेंगे वो अमीन उतनी ज़्यादा बेसिक होगी। तो इन चारों में से सबसे ज़्यादा बेसिक होगी इसमें थर्ड डिग्री अमीन, फिर हमारे पास आएगा second degree amine, then one degree amine और सबसे लीस्ट बेसिक होगी अमोनिया। सेकेंड नंबर की थ्योरी इसमें एप्लीकेबल होती है स्टेरिक हिंड्रेंस थ्योरी। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जिस एल्काइल अमीन में जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप होंगे और उनका जितना बड़ा साइज होगा उनमें हिंड्रेंस डेवलप हो जाएगी और इस कारण से H positive यहाँ पर इजीली अप्रोच नहीं कर पाएगा और इनका इलेक्ट्रॉन डोनेशन हिंडर्ड हो जाएगा। जबकि अमोनिया में तीन हाइड्रोजन होने के कारण यहाँ पर सबसे लीस्ट हिंड्रेंस होगा और H positive easily approach कर पाएगा, इसलिए इसमें अमोनिया का जो लोन पेयर होगा वो इजीली डोनेट होगा। अगर इस थ्योरी को कंसिडर करें तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग अमोनिया इसमें सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होता है क्योंकि इसमें किसी भी तरह की हिंड्रेंस नहीं होती। इसके बाद हमारे पास वन डिग्री अमीन आता है जिसमें एक एल्काइल ग्रुप की हिंड्रेंस होती है, जबकि सेकेंड डिग्री अमीन और सबसे लास्ट में थर्ड डिग्री अमीन होते हैं क्योंकि इनमें एल्काइल ग्रुप की संख्या बढ़ जाती है, इससे हिंड्रेंस बढ़ जाती है और एच पॉजिटिव की अप्रोच डिक्रीज हो जाती है। और थर्ड नंबर की थ्योरी होती है सोल्वेशन। सोल्वेशन को एक्सप्लेन करने के लिए इन अमीन की रिएक्शन एक्वस एसिडिक मीडियम में होती है, जिससे ये एच पॉजिटिव को एब्स्ट्रैक्ट करते हैं और कॉन्जुगेट एसिड की फॉर्मेशन होती है। इसको समझने के लिए यहाँ पर हम अमोनिया की रिएक्शन एक्वस मीडियम में करवाते हैं। चूंकि अमोनिया बेस है और ये एक्वस मीडियम से एक एच पॉजिटिव को एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, यानी कि अमोनिया का नाइट्रोजन एटम इस एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है और इलेक्ट्रॉन डोनेट होने के कारण इस नाइट्रोजन और इस हाइड्रोजन के बीच में नए बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है। क्योंकि एन एटम ने यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है, इससे एन एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज की जनरेशन हो जाती है। इलेक्ट्रॉन के डोनेशन के बाद बेस कॉन्जुगेट एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने देखा है कि इस कॉन्जुगेट एसिड की स्टेबिलिटी से भी हम बेसिक स्ट्रेंथ को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। जिस कंपाउंड में स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट एसिड सबसे ज़्यादा होगी उस कंपाउंड की बेसिसिटी भी ज़्यादा होगी।
और बिल्कुल इसी तरह से बाकी सभी अमीन भी H positive को एब्स्ट्रैक्ट कर लेती हैं और कंजुगेट एसिड की फॉर्मेशन कर लेती हैं। यहाँ पर ये वन डिग्री अमीन, ये सेकंड डिग्री, ये थर्ड डिग्री और ये अमोनिया का कंजुगेट एसिड दिया गया है। चूंकि ये रिएक्शन एक्वस एसिडिक मीडियम में होती है, इसलिए वाटर के मॉलिक्यूल अब इन कंजुगेट एसिड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं। वाटर का ऑक्सीजन और इन कंजुगेट एसिड का हाइड्रोजन आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है। इस प्रोसेस को या इस फिनोमेना को हम सोल्वेशन कहते हैं। और जिस कंपाउंड में जितना ज्यादा सोल्वेशन होता है उसमें उतनी एनर्जी रिलीज होती है और रिलीज होने वाली एनर्जी को हम सोल्वेशन एनर्जी कह देते हैं। चूंकि यहाँ पर वाटर के मॉलिक्यूल इस H के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं, इसका मतलब ये हुआ इन चारों कंजुगेट एसिड में जिसके पास भी नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ डायरेक्ट H होगा उसके साथ उतनी ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। जैसे अमोनिया के इस कंजुगेट एसिड में टोटल फोर हाइड्रोजन प्रेजेंट है और इन चार के साथ वाटर के मॉलिक्यूल चार बार हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकते हैं या वाटर के फोर मॉलिक्यूल इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग में यूज होंगे। इसी तरह से अगर हम थर्ड डिग्री अमीन को देखें तो इसमें केवल एक H है, इसके साथ एक वाटर का मॉलिक्यूल जुड़ेगा। इसके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि जितने ज़्यादा N के साथ हाइड्रोजन एटम होंगे उतने ज़्यादा वाटर के मॉलिक्यूल उसके साथ जुड़ के हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेंगे, यानी उतना ज़्यादा उसमें सोल्वेशन होगा और जितना ज़्यादा सोल्वेशन होगा उसमें उतनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, जिसे हम सोल्वेशन एनर्जी कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ सोल्वेशन एनर्जी या सोल्वेशन एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है जिसमें हीट रिलीज होती है। अगर जितनी ज़्यादा हीट रिलीज होगी तो कंपाउंड में उतना ज़्यादा क्या होगा, कंपाउंड में उतनी ज़्यादा नेट एनर्जी कम हो जाएगी और उसमें स्टेबिलिटी आ जाएगी। अगर हम सोल्वेशन की बात करें तो इन चारों कंजुगेट एसिड में सबसे ज़्यादा अमोनिया का जो कंजुगेट एसिड है वो चार बार वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा तो इसका सोल्वेशन सबसे ज़्यादा होगा। और बिल्कुल इसी तरह से जो थर्ड डिग्री अमीन का कंजुगेट एसिड है उसमें केवल एक एच होने के कारण वो वाटर के साथ केवल एक ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा तो वो इन सब में सबसे लेस सोल्वेटेड होगा। चूंकि सोल्वेशन से नेट एनर्जी रिलीज होती है जो इन कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी बढ़ा देती है, इसलिए अगर इन चारों में हम स्टेबिलिटी की बात करें तो सबसे ज्यादा अमोनिया का कंजुगेट एसिड स्टेबल होगा और सबसे कम थर्ड डिग्री अमीन का कंजुगेट एसिड स्टेबल होगा। कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी और बेसिसिटी एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, इसलिए इन चारों एग्जाम्पल में बेसिसिटी का वही ऑर्डर होगा जो कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी का है, कि इसमें अमोनिया सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होगी और थर्ड डिग्री अमीन इसमें सबसे पुअर बेस होगा।
अगर इन तीनों थ्योरीज को वापस से समराइज करें तो इंडक्टिव इफेक्ट की थ्योरी के according three degree amine strongest base है, जबकि अमोनिया इसका पुअर बेस है। और स्टेरिक हिंड्रेंस की थ्योरी के अकॉर्डिंग अमोनिया स्ट्रॉन्गेस्ट बेस है, जबकि थ्री डिग्री अमीन इसका पुअर बेस है। और सॉल्वेशन थ्योरी के अकॉर्डिंग अमोनिया स्ट्रॉन्गेस्ट बेस है, जबकि three degree amine weakest base है। इसका मतलब ये हुआ, इन दोनों में ये ऑर्डर एग्जैक्टली अपोजिट आ रहा है, यानी ये थ्योरीज एक दूसरे के अपोजिट एक्ट करती हैं। इसी कारण से एलिफेटिक अमीन्स में एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर कंसिडर किया जाता है और बेसिसिटी के इस एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर में दो बातें इंपॉर्टेंट होती हैं। पहली चीज तो आर ग्रुप क्या है, दूसरी चीज ये आर का नंबर कितना है। अगर यहाँ पे आर की वैल्यू मिथाइल है तो second degree amine strongest base, then one degree, three degree और लीस्ट बेसिक अमोनिया होगा। इसी तरह अगर आर की वैल्यू इथाइल है तो second degree amine strongest base होगा, फिर three degree, one degree again ammonia least basic होगा। अगर आर की वैल्यू आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, ऐसी कंडीशन में one degree amine strongest base, then ammonia, then second degree amine और थ्री डिग्री अमीन इसमें लीस्ट बेसिक हो जाएगा। और आर की वैल्यू टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप है, ऐसी कंडीशन में अमोनिया स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा, फिर वन डिग्री, सेकेंड डिग्री और least basic three degree amine होगा। अगर डिफरेंट अमीन्स की बेसिक स्ट्रेंथ को गैस फेज में डिस्कस किया जाए तो इसमें इंडक्टिव इफेक्ट वाली थ्योरी लगती है कि three degree amine strong base होता है, जबकि अमोनिया इसका वीकेस्ट बेस होता है। इस एग्जाम्पल में हमारे पास तीन तरह की अमीन्स दी गई हैं और तीनों अमीन्स में कॉमन फैक्टर ये है कि ये सभी सेकेंड डिग्री अमीन होती हैं। अगर हम फर्स्ट कंपाउंड को कंसिडर करें तो इस नाइट्रोजन पर कार्बन का ये जो चैन होगी ये प्लस आई इफेक्ट शो करेगी और प्लस आई इफेक्ट शो करने के कारण ये इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर देगी। बट कभी कार्बन की चैन में जैसे ही हेटेरोएटम आ जाता है उस कार्बन की चैन से माइनस आई इफेक्ट शो होने लगता है। इसका मतलब ये है कि इस कंपाउंड नंबर सेकंड में ये जो चैन होगी अब इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगी, दोनों में ही ये इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगी और ये इलेक्ट्रॉन जो है इस तरह से अपनी ओर खींच लेगी। अब सबसे खास बात ये है कि इन दोनों में से कौन से इलेक्ट्रॉन ज़्यादा विड्रॉल होंगे, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन एटम इन्वॉल्व है, यहाँ पर ऑक्सीजन एटम इन्वॉल्व है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, इसलिए ये जो पार्ट होगा इस पार्ट के कंपैरिजन में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा, इसलिए हमने इस पे ज़्यादा एरो लगा दिए। अब इससे होगा क्या कि इस नाइट्रोजन पे तो प्लस आई के थ्रू इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है, जबकि इन दोनों नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी माइनस आई के कारण डिक्रीज हो रही है और सबसे ज़्यादा इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी, जबकि सबसे कम इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी। इसलिए इन तीनों सेकेंड डिग्री अमीन की अगर बेसिसिटी को कंपेयर किया जाए तो इसमें बेसिसिटी का ऑर्डर कुछ इस तरह से आएगा।
इस एग्जाम्पल में हमारे पास दो अमीन दी गई है, एक हमारे पास साइक्लिक अमीन है जबकि दूसरी हमारे पास ओपन चैन अमीन होती है। साइक्लिक अमीन में ये पूरा सिस्टम रिजिड सिस्टम होता है, पीछे से जुड़ा हुआ रहता है, इसलिए इसके लोन पेयर का एच पॉजिटिव के लिए एक्सपोजर ज़्यादा रहता है, जबकि ये ओपन सिस्टम होता है और हिंड्रेंस के कारण इसके लोन पेयर का एच पॉजिटिव के लिए एक्सपोजर ज़्यादा नहीं होता। इसलिए अगर इन दोनों की बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करें तो इसमें लोन पेयर का ज़्यादा एक्सपोजर होने के कारण साइक्लिक टर्शरी अमीन जो होती हैं ओपन चैन टर्शरी अमीन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होती है। इस एग्जाम्पल में हमारे पास दो तरह के नाइट्रोजनस बेस दिए गए हैं। इन दोनों में कॉमन फैक्टर ये है कि दोनों ही हमारे पास टर्शरी अमीन है और दोनों में ही नाइट्रोजन एटम ब्रिज हेड पे है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि इनमें डिफरेंस क्या है। इसमें डिफरेंस इस C double bond O group का है। अगर हम लोन पेयर और इस C double bond O group की बात करें तो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये कंजुगेटेड सिस्टम है, क्योंकि इसका लोन पेयर इस डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है, इसलिए कंजुगेटेड सिस्टम है। जबकि यहाँ पर कहीं भी कंजुगेशन नहीं है। इसका मतलब ये हुआ इस कंपाउंड का लोन पेयर तो कंफर्म हमारे पास लोकलाइज होगा। अब क्वेश्चन ये है क्या ये लोन पेयर जो है वो लोकलाइज है या इस तरह से डबल बॉन्ड में माइग्रेट कर सकता है। अब अगर ये लोन पेयर इस तरह से कंजुगेशन शो करे तो नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है और इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज की फॉर्मेशन होती है और इलेक्ट्रॉन के डोनेशन के कारण इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है क्या ऐसा कंजुगेशन पॉसिबल है या ऐसा कंजुगेशन पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका आंसर ये है कि ऐसा कंजुगेशन पॉसिबल ही नहीं है। ऐसा कंजुगेशन क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि ब्रिज हेड रूल में हमने देखा था कि ब्रिज हेडेड पोजीशन पर किसी भी तरीके से किसी भी एटम का sp2 hybridisation possible नहीं हो सकता, क्योंकि ब्रिज हेड पोजीशन कभी भी फ्लैट और प्लेनर नहीं हो सकती। और अगर मान लो ब्रिज हेड पोजीशन पर किसी भी तरीके से sp2 hybridise orbital बना तो वो 120 डिग्री का एंगल बन के फ्लैट होना चाहेगा और मॉलिक्यूल जो है स्ट्रेन को बियर नहीं कर पाएगा और सिस्टम जो है हाईली अनस्टेबल हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों का नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो लोकलाइज होगा। अगर ये कीटो ग्रुप अपना माइनस एम इफेक्ट शो नहीं कर सकता तो फिर ये दूसरा कौन सा इफेक्ट शो कर सकता है? दूसरा इसका इफेक्ट होता है माइनस आई, और ये माइनस आई इफेक्ट के कारण क्या करता है, इस इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा अपनी ओर खींचता है। इस कारण से अब इन दोनों नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कंपेयर करें तो इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके कंपैरिजन में ज़्यादा होती है, क्योंकि इस कंपाउंड का नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो माइनस आई के कारण टाइटली होल्ड हो जाता है और इजीली अभी एच पॉजिटिव को दिया नहीं जा सकता। इसलिए इन दोनों कंपाउंड में कंपाउंड फर्स्ट जो होगा वो स्ट्रॉन्ग बेस बन जाता है। बिल्कुल सेम थ्योरी हम इस एग्जांपल में भी एप्लीकेबल कर सकते हैं। इन दोनों ही कंपाउंड में नाइट्रोजन ब्रिज हेड पोजीशन पे है और अगर फर्स्ट कंपाउंड की बात करें तो नाइट्रोजन का लोन पेयर जो है इस डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में है, बट ब्रिज हेड पोजीशन होने के कारण सेम इसमें ब्रिज रूल से अभी नाइट्रोजन का लोन पेयर बेंजीन रिंग में माइग्रेट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर माइग्रेट करेगा तो यहाँ पे डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाएगी और ब्रेडिक्स रूल से ये सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि दोनों ही कंपाउंड में नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो लोकलाइज होगा। बस डिफरेंस इतना आएगा कि ये जो बेंजीन सिस्टम है अपना माइनस एम इफेक्ट नहीं लगा पाएगा और माइनस आई ऑपरेट करेगा, और माइनस आई ऑपरेट करने से इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी, या हम ऐसा कह लें कि इसका जो लोन पेयर होगा वो माइनस आई इफेक्ट के कारण टाइटली होल्ड होगा, इसलिए एच पॉजिटिव को देरी से डोनेट होगा या पुअरली डोनेट होगा। इस कारण से इन दोनों कंपाउंड में कंपाउंड सेकंड जो है वो स्ट्रॉन्ग बेस बन जाता है। इस एग्जाम्पल में तीन कंपाउंड मिथाइल अमीन, हाइड्रेजीन और हाइड्रोक्सिल अमीन दिए गए हैं। हमको इन तीनों की बेसिसिटी कंपेयर करना है। तो सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं मिथाइल अमीन को। मिथाइल अमीन में इस एन एच टू के साथ मिथाइल ग्रुप होने के कारण अब ये methyl group electron donor group का काम करता है, जिससे इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है। जबकि हाइड्रोजन में N H two group electron withdrawing group का काम करता है और इसी तरह से हाइड्रोक्सिल अमीन में भी O H group electron withdrawing group का काम करता है। चूंकि एन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ओ से कम होती है, इसलिए हाइड्रोक्सिल अमीन का ओ एच ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करता है। तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा मिथाइल अमीन के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है और सबसे कम हाइड्रोक्सिल अमीन के नाइट्रोजन पर होती है। और जिस डोनर एटम पर जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है वो डोनर एटम या वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस बनता है। यानी इन तीनों में सबसे स्ट्रॉन्ग मिथाइल अमीन बेस होगा और सबसे पुअर इसमें हाइड्रोक्सिल अमीन बेस होगा। बेसिसिटी के इस ऑर्डर को हम इसकी पीकेए वैल्यू के साथ भी कंफर्म कर सकते हैं। जिस कंपाउंड की पीकेए वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है, क्योंकि अगर पीकेए वैल्यू ज़्यादा है तो उसकी पीकेबी वैल्यू कम होगी और पीकेबी वैल्यू कम होती है तो उसकी केए वैल्यू ज़्यादा होती है। इसलिए इस सीरीज में मिथाइल अमीन सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होगा और हाइड्रोक्सिल अमीन की पीकेए वैल्यू सबसे कम होती है, इसलिए हाइड्रोक्सिल अमीन इस सीरीज का सबसे वीकेस्ट बेस होगा। इसी थ्योरी को अप्लाई करते हुए हम पिरिडीन और टू क्लोरोपिरिडीन की बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर कर सकते हैं। इन दोनों कंपाउंड में नाइट्रोजन का जो लोन पेयर होता है वो लोकलाइज होता है और दोनों में ही नाइट्रोजन का लोन पेयर sp2 hybridise होता है। अंतर सिर्फ इतना है कि इस पिरिडीन की सेकेंड नंबर पोजीशन पर अगर क्लोरीन लगा देते हैं तो क्लोरोपिरिडीन की फॉर्मेशन होती है और क्लोरीन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करता है। और अब ये क्या करेगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा। इस माइनस आई इफेक्ट के कारण ही इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके कंपैरिजन में कम हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होने के कारण इन दोनों में क्लोरोपिरिडीन जो होगा वो वीक बेस बन जाएगा। बेसिसिटी के इस ऑर्डर को इनकी पीकेए वैल्यू के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं। जिस कंपाउंड की पीकेए वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है और जिस कंपाउंड की पीकेए वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना ज़्यादा वीकर बेस होता है।
अब इस एग्जाम्पल में गिवन दोनों अमीन्स में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है? इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस है सी एफ थ्री की पोजीशन का। अगर कंपाउंड फर्स्ट को देखें तो इसमें एन एच टू ग्रुप और सी एफ थ्री दो सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है, जबकि कंपाउंड सेकंड में एन एच टू और सी एफ थ्री तीन सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है। अगर हम सी एफ थ्री ग्रुप की बात करें तो सी एफ थ्री का जो इफेक्ट होता है वो माइनस आई इफेक्ट होता है, यानी दोनों ही केस में C F three minus I effect को ऑपरेट करेगा। चूंकि इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज होगी इंडक्टिव इफेक्ट डिक्रीज हो जाएगा। चूंकि कंपाउंड सेकंड में सी एफ थ्री ज़्यादा दूरी पे है, इसलिए इसका जो माइनस आई है वो वीक होगा, जबकि कंपाउंड फर्स्ट में सी एफ थ्री नज़दीक से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा, इसलिए इसका माइनस आई ज़्यादा डोमिनेट होगा। अब बात करते हैं इन दोनों नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी की। क्योंकि इस सी एफ थ्री का डिस्टेंस के कारण माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा डोमिनेट होगा, तो इस एन एच टू के एन एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगी, जबकि यहाँ पर सी एफ थ्री का माइनस आई वीक होगा, इसलिए इस एन एच टू पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके कंपैरिजन में उतनी ज़्यादा डिक्रीज नहीं होगी। यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं कि दोनों कंपाउंड के नाइट्रोजन में कंपाउंड सेकंड के नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होने के कारण ये कंपाउंड इसका स्ट्रॉन्ग बेस बन जाएगा। और इसके इस रिजल्ट को हम इसकी पी के ए वैल्यू के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं। एक स्ट्रॉन्ग बेस की पी के ए वैल्यू ज़्यादा होती है। अगर इन दोनों कंपाउंड की पी के ए वैल्यू देखें तो इसकी पी के वैल्यू 5.7 आती है और इसकी पी के ए वैल्यू 8.7 आती है। इसकी पी के ए वैल्यू ज़्यादा आने का ये इंडिकेशन है कि इन दोनों में से ये कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बेस होगा। इसका मतलब ये हुआ basicity directly proportional to P K होती है। जो कंपाउंड जितना स्ट्रॉन्ग बेस होगा उस कंपाउंड की पी के ए वैल्यू उतनी ज़्यादा होगी। इस एग्जाम्पल में गिवन कंपाउंड में सी डबल बॉन्ड सी और C triple bond C present है, इसलिए सबसे पहले एन एच टू के लोन पेयर का इसके साथ कंजुगेशन को फाइंड आउट करते हैं। अगर इन दोनों कंपाउंड को देखें तो इसमें नाइट्रोजन का लोन पेयर इस सी डबल बॉन्ड सी या इस सी ट्रिपल बॉन्ड सी के साथ कंजुगेशन में नहीं होता, क्योंकि ये दोनों आपस में more than one single bond से सेपरेटेड होते हैं, यानी कि इसमें तीनों के तीनों कंपाउंड जो होते हैं वो आइसोलेटेड है, किसी भी तरह का कोई कंजुगेशन नहीं है। अगर कंपाउंड सेकंड और कंपाउंड थर्ड में ये सी डबल बॉन्ड सी और ये C triple bond C conjugation में नहीं है, यानी इसका मेसोमेरिक इफेक्ट ऑपरेट नहीं हो सकता, तो फिर इसका कौन सा इफेक्ट ऑपरेट होगा? इसका माइनस आई इफेक्ट ऑपरेट होगा, यानी कि कंपाउंड नंबर सेकंड में सी डबल बॉन्ड सी का माइनस आई होगा और कंपाउंड नंबर थर्ड में सी ट्रिपल बॉन्ड सी का माइनस आई होगा। और दोनों के माइनस आई को आपस में कंपेयर करें तो जो ट्रिपल बॉन्ड होता है उसमें परसेंटेज एस करेक्टर ज़्यादा होने के कारण इसका माइनस आई ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये हुआ तीसरे कंपाउंड में ये जो ट्रिपल बॉन्ड होगा इस नाइट्रोजन से काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लेगा, जबकि कंपाउंड नंबर सेकंड में इस सी डबल बॉन्ड सी का माइनस आई उतना डोमिनेंट नहीं होगा, इसलिए इस नाइट्रोजन पर ये कम इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, जबकि पहले वाले एग्जाम्पल में जो ये एल्काइल ग्रुप की चैन है ये इसमें प्लस आई इफेक्ट शो करेगी और प्लस आई इफेक्ट शो करने के कारण ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके इसके नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज कर देगी। अब इन तीनों कंपाउंड के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कंसिडर करते हैं। कंपाउंड फर्स्ट में इस ग्रुप के इलेक्ट्रॉन डोनेशन के कारण इसके नाइट्रोजन पर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी, जबकि कंपाउंड थर्ड में इस ग्रुप के स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट के कारण इस नाइट्रोजन पर सबसे पुअर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी। इसीलिए जिस एटम पे जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है और इसी रीजन से कंपाउंड फर्स्ट इसका स्ट्रॉन्ग बेस होगा, जबकि कंपाउंड थर्ड जो होगा इसका सबसे पुअर या वीक बेस होगा। इसको इसके पीके वैल्यू के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं। अगर कोई कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बेस है तो उसकी पीके वैल्यू ज़्यादा आनी चाहिए। अगर फर्स्ट कंपाउंड की पीके वैल्यू देखें तो इस सीरीज में सबसे ज़्यादा आती है जो कि 10.7 आती है, जबकि कंपाउंड सेकंड में ये 9.5 हो जाती है और कंपाउंड थर्ड में पीके वैल्यू सबसे कम होती है क्योंकि कंपाउंड थर्ड इस सीरीज का वीक बेस होता है और ये वैल्यू 8.2 होती है। नंबर थर्ड, हाइब्रिडाइजेशन। अब मान लीजिए हमारे पास नाइट्रोजनस बेस है और उसमें नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज है। ऐसी कंडीशन में हमको इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन निकालना होता है और इसका हाइब्रिडाइजेशन तीनों में से कोई एक हो सकता है, यानी ये नाइट्रोजन या तो sp3 हो सकता है या sp2 हो सकता है या फिर sp हो सकता है। और प्रीवियस वीडियो में हमने देखा है कि sp hybridise orbital में परसेंटेज एस कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होते हैं, जबकि sp3 में परसेंटेज एस कैरेक्टर सबसे कम होते हैं। इसका मतलब ये है कि जैसे ही परसेंटेज एस कैरेक्टर इंक्रीज होते हैं उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इंक्रीज हो जाती है, यानी sp hybridise nitrogen जो होता है वो अपने लोन पेयर को टाइटली होल्ड किए होता है और इजीली डोनेट नहीं होता, जबकि sp3 hybridise orbital में ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर होता है ये लूजली अट्रैक्ट होता है, इसलिए sp3 वाला नाइट्रोजन इजीली इलेक्ट्रॉन दे देता है। इसका मतलब ये हुआ अगर नाइट्रोजनस बेस में नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज होता है, ऐसी कंडीशन में sp3 nitrogen strong base होता है, जबकि sp hybridise वाला नाइट्रोजन सबसे वीकेस्ट बेस होता है। इस पूरे कॉन्सेप्ट को हम इस एग्जाम्पल से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास तीन कंपाउंड है, एक हमारे पास एसीटोनाइट्राइल है, एक पिरिडीन है और एक हमारे पास पाइपरिडीन है। अगर इन तीनों के नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन देखें तो एसीटोनाइट्राइल में जो नाइट्रोजन होती है वो हमारे पास sp hybridise होती है, जबकि पिरिडीन में ये sp2 hybridise होती है और इसी तरह से पाइपरिडीन में ये sp3 hybridise होती है। तीनों नाइट्रोजन में कॉमन फैक्टर ये है कि तीनों की नाइट्रोजन का लोन पेयर जो होता है वो लोकलाइज कंडीशन में होता है। अब एसीटोनाइट्राइल का जो नाइट्रोजन होगा उसके percentage S character sp hybridise होने के कारण सबसे ज़्यादा होंगे, इसलिए ये नाइट्रोजन इस लोन पेयर को टाइटली होल्ड किए होगा और इजीली ये लोन पेयर H positive को डोनेट नहीं होगा, यानी इस सीरीज में सबसे वीकेस्ट बेस जो होगा वो एसीटोनाइट्राइल होगा। इसी तरह से जो पाइपरिडीन होगा उसका नाइट्रोजन sp3 hybridise होने के कारण इसके परसेंटेज एस कैरेक्टर सबसे कम होंगे और इसका लोन पेयर बहुत ही लूजली बॉन्डेड होगा, इसलिए इस तीनों में सबसे स्ट्रॉन्ग बेस जो होगा वो पाइपरिडीन हो जाएगा। Basicity के इस कंप्लीट ऑर्डर को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं। चूंकि पाइपरिडीन की पीकेबी वैल्यू सबसे कम होती है जो कि 2.88 होती है, इसलिए जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। जबकि एसीटोनाइट्राइल की जो पीकेबी वैल्यू होती है वो 24 होती है और पीकेबी वैल्यू जिस कंपाउंड की जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस होता है। बिल्कुल सिमिलर तरीके से हम इस एग्जाम्पल के भी दिए गए कंपाउंड की बेसिसिटी को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। चूंकि इसमें इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन sp होता है और इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है, इसलिए इस नाइट्रोजन में परसेंटेज एस कैरेक्टर सबसे कम होते हैं, जबकि इस नाइट्रोजन में परसेंटेज एस कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होते हैं। इसलिए ये नाइट्रोजन इस लोन पेयर को टाइटली होल्ड किए होता है और ये पुअर बेस बन जाता है, जबकि इस नाइट्रोजन का लोन पेयर टाइटली होल्ड किए नहीं होता और इजीली ये H positive को अवेलेबल हो जाता है। इस कारण से इस सीरीज में ये स्ट्रॉन्ग बेस बन जाता है। Number four, resonance. Nitrogenous base की बेसिसिटी पर रेजोनेंस का भी इंपॉर्टेंट रोल रहता है और रेजोनेंस के थ्रू उसके डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज दोनों ही हो सकती हैं। हमको ये देखना है कि मेसोमेरिक इफेक्ट के थ्रू उसके डोनर एटम नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है तो वो बढ़िया बेस है, अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो रही है तो वो पुअर बेस बन जाता है। नाइट्रोजनस बेस में रेजोनेंस के इंपैक्ट को समझने के लिए सबसे पहले एलिफेटिक अमीन और एरोमेटिक अमीन को आपस में कंपेयर करते हैं। यहाँ पर हमारे पास साइक्लोहेक्साइल अमीन और एनिलीन दिए गए हैं। इन दोनों कंपाउंड की बेसिसिटी को दो तरीकों से एक्सप्लेन किया जा सकता है। फर्स्ट तरीके में हमको इस नाइट्रोजन के एडजेसेंट कार्बन को देखना है। अगर इस कंपाउंड में इस एडजेसेंट कार्बन को देखें तो ये हमारे पास sp3 hybridise होता है। इसी तरीके से एरोमेटिक अमीन के इस एडजेसेंट कार्बन को देखें तो ये हमारे पास sp2 hybridise होता है। और अभी हमने देखा था कि sp2 hybridise orbital का परसेंटेज एस करेक्टर जो होता है वो ज़्यादा होता है और जो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को इंक्रीज कर देता है। इसका मतलब ये है इन दोनों कंपाउंड में से नाइट्रोजन का ये जो लोन पेयर होगा वो टाइटली होल्ड होगा, इसी कारण से अब ये लोन पेयर H positive को इजीली डोनेट नहीं होगा। अगर हम इस कंपाउंड की बात करें, चूंकि ये कार्बन sp3 hybridise है जिसके परसेंटेज एस कैरेक्टर कम होने के कारण इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी भी कम होती है, इसलिए ये नाइट्रोजन का लोन पेयर इसके कंपैरिजन में लूजली बॉन्डेड होगा और इजीली H positive को दिया जा सकता है। और इसी कारण से हम कह सकते हैं कि इन दोनों कंपाउंड में कंपाउंड फर्स्ट यानी एलिफेटिक अमीन्स जो होती हैं वो एरोमेटिक अमीन से स्ट्रॉन्ग बेस होती है।
इन दोनों कंपाउंड की बेसिसिटी को हम रेजोनेंस इफेक्ट के बेस पे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। चूंकि ये लोकलाइज इलेक्ट्रॉन है, जबकि ये इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज है और इसमें NH2 अपना प्लस एम इफेक्ट शो कर सकता है और ये लोन पेयर इजीली बेंजीन में माइग्रेट कर सकता है, यानी इसमें बेंजीन अपना माइनस एम इफेक्ट शो करेगा। और जैसे ही इलेक्ट्रॉन बेंजीन में माइग्रेट करेंगे तो बेंजीन के अंदर ये इलेक्ट्रॉन तीन जगह जाएंगे, दो जगह ऑर्थो पोजीशन पर और एक जगह पैरा पोजीशन पर, और तीनों ही जगह पर नेगेटिव चार्ज बन के माइग्रेट करेंगे। अगर इसके रेजोनेंस हाइब्रिड को कंसिडर करें वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा, यानी इसमें बेंजीन के माइनस एम इफेक्ट के कारण ही इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगी और डोनर एटम पर जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगी वो कंपाउंड उतना पुअर बेस बन जाएगा। और इन दोनों थ्योरी से हमारे पास सेम रिजल्ट आता है कि एलिफेटिक अमीन जो होती हैं वो एरोमेटिक अमीन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होती हैं। इस केस डेटा को हम केबी वैल्यू से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि अगर कोई कंपाउंड की बेसिसिटी ज़्यादा है यानी कि वो स्ट्रॉन्ग बेस है, ऐसी कंडीशन में उसकी केबी वैल्यू ज़्यादा होती है, पीकेबी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है, जबकि पीकेए वैल्यू इंक्रीज हो जाती है। अगर इन दोनों कंपाउंड के लिए हम पीकेबी वैल्यू की बात करें तो पीकेबी वैल्यू इसमें कम होने के कारण एलिफेटिक अमीन एरोमेटिक अमीन से स्ट्रॉन्ग बेस होती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस यानी मेसोमेरिक इफेक्ट में जितना ज़्यादा इन्वॉल्व होगा, जितनी ज़्यादा आरएस बनाएगा, उस कंपाउंड के डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उतनी ज़्यादा कम हो जाएगी। जैसे इन दोनों कंपाउंड में यहाँ पर नाइट्रो ग्रुप पैरा पोजीशन पर लगा हुआ है। अगर इस नाइट्रो ग्रुप की बात करें तो नाइट्रो ग्रुप के दो इफेक्ट होते हैं, एक इसमें माइनस आई होता है और एक इसमें माइनस एम होता है, और दोनों में से माइनस एम इफेक्ट डोमिनेंट होता है। अगर नाइट्रोजन के लोन पेयर की बात करें, दोनों ही हमारे पास sp2 hybridise हैं और दोनों ही हमारे पास डीलोकलाइज है, यानी नाइट्रोजन इसमें प्लस एम इफेक्ट को शो करके इन इलेक्ट्रॉन को बेंजीन में माइग्रेट कर सकता है। अगर इलेक्ट्रॉन बेंजीन में जाएंगे तो ये बेंजीन में दोनों ऑर्थो पोजीशन पर और पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज बनके माइग्रेट करते हैं। चूंकि इस बेंजीन में कोई भी एक्स्ट्रा ग्रुप लगा हुआ नहीं है, जबकि इस बेंजीन में पैरा पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन पैरा पोजीशन में आएंगे अब ये नेगेटिव चार्ज इस नाइट्रो ग्रुप में भी माइग्रेट हो जाएगा, यानी कि इस कंपाउंड से टोटल हमारे पास फोर आर एस बनेगी, जबकि इस कंपाउंड में टोटल हमारे पास फाइव आर एस बनेगी। इन दोनों को आपस में डिस्टिंग्विश करने के लिए हम ऐसा कह सकते हैं कि कंपाउंड फर्स्ट में बेंजीन का कंजुगेशन है और इसमें बेंजीन के साथ साथ नाइट्रो ग्रुप का कंजुगेशन है, यानी इसमें एक्सटेंडेड कंजुगेशन है। अब बात करते हैं इन दोनों नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की। क्योंकि इसका लोन पेयर सिर्फ बेंजीन में घूम रहा है, जबकि इसका लोन पेयर बेंजीन के साथ साथ नाइट्रो ग्रुप में भी घूमता है, इसलिए इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा डिक्रीज हो जाती है और इसी कारण से इन दोनों में से जो कंपाउंड फर्स्ट जो होता है वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है। बेसिसिटी के इस ऑर्डर को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है।
इस एग्जांपल में हमने एक चीज और नोट करी है कि जो नाइट्रो ग्रुप होता है इसमें माइनस एम और माइनस आई दो इफेक्ट होते हैं, जिसमें से माइनस एम इफेक्ट डोमिनेंट होता है। इस एग्जांपल में हमारे पास दो तरह की नाइट्रो एनिलीन है, एक हमारे पास मेटा नाइट्रो एनिलीन है, दूसरी हमारे पास पैरा नाइट्रो एनिलीन है। अगर नाइट्रो ग्रुप के इफेक्ट को देखें और सबसे पहले माइनस आई को कंसिडर करें तो इन दोनों कंपाउंड में माइनस आई पॉसिबल है और माइनस आई डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, मेटा पोजीशन से लगने वाला माइनस आई ज़्यादा इफेक्टिव होगा। और इसी तरह अब इसके माइनस एम को कंसिडर करें तो इस पोजीशन पे माइनस आई कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकता। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दोनों ग्रुप एक दूसरे की मेटा पोजीशन पर लगे हुए हैं और मेटा पोजीशन पर जब ग्रुप होते हैं तो वो एक दूसरे को हाइपर कंजुगेशन और मेसोमेरिक के थ्रू इफेक्ट नहीं कर सकते। ऐसा क्यों होता है? अब आप देखो कि जब नाइट्रोजन का लोन पेयर बेंजीन के अंदर माइग्रेट करेगा तो ये लोन पेयर कुछ इस तरह से माइग्रेट करेगा कि नेगेटिव चार्ज ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे आए। इसी तरह से इस कंपाउंड में भी लोन पेयर माइग्रेट करेगा तो नेगेटिव चार्ज ऑर्थो और पैरा पोजीशन में बनेगा। अब इस कंपाउंड में तो ये नेगेटिव चार्ज बिल्कुल नाइट्रो ग्रुप के एडजेसेंट वाले कार्बन पे है, इसलिए नाइट्रो ग्रुप इस केस में अपना माइनस एम इफेक्ट शो कर सकता है, जबकि इस कंपाउंड में जो नेगेटिव चार्ज है वो नाइट्रो ग्रुप के साथ कंजुगेशन में नहीं है, इसलिए ये नाइट्रो ग्रुप इस केस में माइनस एम इफेक्ट शो नहीं कर सकता। और किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट हो वो डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज कर देता है। इसका मतलब ये है इस कंपाउंड में माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट के थ्रू इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो रही है, जबकि इस कंपाउंड में केवल माइनस आई से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो रही है। तो इन दोनों कंपाउंड में फर्स्ट कंपाउंड के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होने के कारण फर्स्ट कंपाउंड यानी मेटा नाइट्रो एनिलीन सेकंड कंपाउंड यानी पैरा नाइट्रो एनिलीन से स्ट्रॉन्ग बेस होता है। बेसिसिटी के इस रिजल्ट को हम पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना वीक बेस बन जाता है। एनिलीन और बेंजाइल अमीन की बेसिसिटी को कंपेयर करने के लिए सबसे पहले इन दोनों कंपाउंड में जो डिफरेंस है उसको हम फाइंड आउट करते हैं। अगर इन दोनों कंपाउंड को देखें तो डिफरेंस यहाँ पे सी एच टू ग्रुप का है, यहाँ पर C H two group absent है और यहाँ C H two group present है। अब जो सी एच टू ग्रुप के कारण इंपैक्ट आएगा उससे हम इसकी बेसिसिटी को इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर हम एनिलीन के नाइट्रोजन को कंसिडर करें तो इसका जो लोन पेयर है वो बेंजीन के साथ कंजुगेशन में होने के कारण अब ये लोन पेयर डीलोकलाइज हो, और इस केस में इस एन एच टू ग्रुप ने अपना प्लस एम इफेक्ट शो किया है और बेंजीन ने इसमें माइनस एम इफेक्ट शो किए हैं। अब बात करते हैं बेंजाइल अमीन की। अब बेंजाइल अमीन में ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है क्या बेंजीन के साथ कंजुगेशन में है? ये बेंजीन के साथ कंजुगेशन में नहीं है, क्योंकि कंजुगेट कंपाउंड की डेफिनेशन में हमने देखा था कि जो लोन पेयर होता है वो बेंजीन के साथ अगर सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड हो ऐसी कंडीशन में उसमें कंजुगेशन होता है। यहाँ पर ये लोन पेयर बेंजीन के साथ दो सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है, इसलिए इसमें कंजुगेशन नहीं हो सकता। इसी कारण से ये लोन पेयर डीलोकलाइज है, जबकि ये लोन पेयर लोकलाइज होगा।
दूसरा, इसको हम ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि बेंजीन और NH2 के बीच में CS2 group present है और जिसका खुद का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है और कहीं भी किसी सिस्टम में sp3 atom involve हो जाता है तो वहां पर कंजुगेशन या रेजोनेंस ब्रेक हो जाता है, इसलिए अब किसी भी तरीके से इसका लोन पेयर बेंजीन में नहीं आ सकता। अब इन दोनों इफेक्ट्स के कारण हुआ क्या, यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो रही है क्योंकि ये डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन है, जबकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज नहीं हो रही है, ये लोकलाइज इलेक्ट्रॉन है। इस कारण से इन दोनों कंपाउंड में जो बेंजाइल अमीन होगा वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा। बेसिसिटी के इस ऑर्डर को हम पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं कि अगर किसी कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है तो उसकी केबी वैल्यू ज़्यादा होती है, जबकि पीकेबी वैल्यू कम होती है। इस एग्जाम्पल में दी गई एरोमेटिक अमीन्स को हम दो तरीकों से एक्सप्लेन कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को देखकर, चूंकि तीनों में ही नाइट्रोजन का लोन पेयर sp2 hybridise है और तीनों में ये लोन पेयर डीलोकलाइज होता है, बेंजीन रिंग में माइग्रेट कर सकता है। पहले कंपाउंड में ये लोन पेयर केवल एक बेंजीन रिंग में माइग्रेट करता है, जबकि दूसरे कंपाउंड में लोन पेयर दोनों बेंजीन रिंग में माइग्रेट कर सकता है और तीसरे कंपाउंड में ये लोन पेयर तीनों रिंग में माइग्रेट कर सकता है। या हम ऐसा कह लें, पहले कंपाउंड में एक बेंजीन का माइनस एम होता है, दूसरे में दो बेंजीन हो जाती हैं और तीसरे में तीन बेंजीन का माइनस एम होता है। इसलिए इन तीनों में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कंपाउंड फर्स्ट की नाइट्रोजन पे होती है और सबसे कम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कंपाउंड थर्ड की नाइट्रोजन पे होती है। और इसीलिए अगर इसकी बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर देखें तो जो एनिलीन होती है वो स्ट्रॉन्ग बेस होती है और ट्राइफिनाइल अमीन सबसे वीक बेस होती है। इसको हम दूसरे तरीके से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जब पहले कंपाउंड में ये लोन पेयर बेंजीन के अंदर माइग्रेट करता है तो इस कंपाउंड से टोटल फोर रेजोनेटिक स्ट्रक्चर पॉसिबल हो पाती है। कंपाउंड सेकंड से यहाँ टोटल सेवन आर एस बनती है और इसी तरह कंपाउंड थर्ड से इसमें टेन आर एस बनती है। और जिस कंपाउंड की जितनी ज़्यादा आर एस का नंबर होता है उस कंपाउंड की स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होती है और जितनी ज़्यादा कंपाउंड की स्टेबिलिटी होती है उतनी उसकी बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है, यानी वो घटिया बेस बन जाता है। किसी भी कंपाउंड की बेसिसिटी को एक्सप्लेन करने के लिए अगर आप स्टेबिलिटी फैक्टर या पैरामीटर को यूज कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। जैसे इस रिएक्शन में बी हमारे पास एक बेस है जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है और बी और एच के बीच में बॉन्ड बन जाता है। चूंकि इलेक्ट्रॉन बी ने दिए हैं, इसके बी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है और इस बेस से प्रोटोनेशन के थ्रू कंजुगेट एसिड की फॉर्मेशन होती है। अगर हम बेस की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि ये इलेक्ट्रॉन डोनेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगा या प्रोटोनेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगा, यानी बेस की स्टेबिलिटी बेसिक स्ट्रेंथ या बेसिसिटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज़्यादा बेस स्टेबल होगा उतना ज़्यादा उसकी बेसिसिटी डिक्रीज हो जाएगी, यानी कि इसमें रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड नहीं कर पाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन का जो रेट होगी वो ज़्यादा होगी।
अगर मान लीजिए कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी की बात की जा रही है तो कंजुगेट एसिड की जो स्टेबिलिटी होती है वो बेसिसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। यानी कि अगर किसी रिएक्शन में बनने वाला कंजुगेट एसिड ज़्यादा स्टेबल होता है तो रिएक्शन चाहेगी कि ऐसी रिएक्शन को फॉलो करें जिसमें प्रोडक्ट स्टेबल हो रहा है, इसलिए ऐसी रिएक्शन में जो फॉरवर्ड रिएक्शन होगी यानी rate of forward reaction increase हो जाएगी। इन दोनों कंपाउंड की बेसिसिटी को एक्सप्लेन करने के लिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि दोनों कंपाउंड में डिफरेंस क्या है। दोनों कंपाउंड में सबसे बड़ा डिफरेंस रिंग की नाइट्रोजन की पोजीशन क्या है और इसकी पोजीशन का क्या डिफरेंस जनरेट होता है। इसके लिए हमको इसके लोन पेयर को इसकी रिंग में माइग्रेट करना पड़ता है, यानी दोनों में ये नाइट्रोजन का जो लोन पेयर होता है वो डीलोकलाइज होता है और जब इसको माइग्रेट करते हैं और बनने वाली आरएस की स्ट्रक्चर को कंसिडर करते हैं। इस कंपाउंड की आरएस में इस नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज की फॉर्मेशन होती है और अब ये नेगेटिव चार्ज अगली बार इस कार्बन पर मूव करता है और उसके नेक्स्ट आरएस में इस कार्बन पर मूव करता है, यानी कि इस आरएस में एक बार एन नेगेटिव बनता है, जबकि इनकी सभी आरएस में देखें तो पहले इस कार्बन पर नेगेटिव आया है, बाद में इस कार्बन पर नेगेटिव होगा और अगेन फिर इस कार्बन पर नेगेटिव होगा, यानी इस कंपाउंड की किसी भी आरएस में रिंग की नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज नहीं आता है। इसलिए अगर इन दोनों आरएस को आपस में कंपेयर करते हैं तो सी नेगेटिव से ज़्यादा स्टेबल एन नेगेटिव होता है, इसलिए इस कंपाउंड की जो आरएस होती है वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है और इसीलिए इसकी नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा डिक्रीज होती है। इस कारण से इन दोनों कंपाउंड में कंपाउंड सेकंड की बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। इस एग्जाम्पल में हमारे पास टोटल चार तरह के नाइट्रोजनस बेस है और सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि एनिलीन में एक एच को हटाकर मिथाइल लगाते हैं तो कंपाउंड सेकंड की फॉर्मेशन होगी, दोनों एच को हटाकर दो मिथाइल लगा दें तो कंपाउंड थर्ड की फॉर्मेशन हो जाएगी और दोनों एच हटाकर मिथाइल की जगह पर इथाइल लगाएं तो कंपाउंड फोर्थ की फॉर्मेशन हो जाएगी। चारों कंपाउंड में कॉमन फैक्टर क्या है कि बेंजीन रिंग कॉमन है और जो इस नाइट्रोजन के लोन पेयर के साथ कंजुगेशन में है। इसका मतलब ये हुआ इन चारों में बेंजीन का माइनस आई तो कॉमन चला जाएगा, फिर डिफरेंस आएगा इनकी नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पर। क्योंकि इथाइल ग्रुप का जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट होता है वो मिथाइल ग्रुप से ज़्यादा होता है, इस कारण से जब दो, दो इथाइल ग्रुप होंगे उस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी और उसके बाद दो मिथाइल ग्रुप वाले में होगी और सबसे कम एक मिथाइल ग्रुप वाले में होगी और इससे भी कम होगी एनिलीन पे। तो इन चारों में सबसे कम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हुई इस नाइट्रोजन पर और सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हुई इस नाइट्रोजन पर, और जिस डोनर एटम पर जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है वो कंपाउंड उतना ही स्ट्रॉन्ग बेस होता है। तो इस सीरीज में एनिलीन सबसे वीक बेस होगा और N N di ethyl aniline सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होगा।
Basicity के इस ऑर्डर को कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी कंपाउंड की अगर बेसिसिटी ज़्यादा होती है तो वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है। ऐसी कंडीशन में केबी वैल्यू इंक्रीज हो जाती है और पीकेबी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। चूंकि यहाँ पे पीकेबी वैल्यू दी गई है तो किसी कंपाउंड की स्ट्रॉन्ग बेसिक नेचर के लिए उसकी पीकेबी वैल्यू कम से कम होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पर एन एन डाई इथाइल एनिलीन सबसे स्ट्रॉन्ग बेस है, इसलिए उसकी पीकेबी वैल्यू सबसे कम है, जबकि एनिलीन सबसे वीक बेस है, इसलिए उसकी पीकेबी वैल्यू सबसे ज्यादा है। इस एग्जाम्पल में हमारे पास दो कंपाउंड है जिनकी पीके वैल्यू गिवन है और इसमें से जिस कंपाउंड की पीके वैल्यू ज्यादा है वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है। अगर इन दोनों कंपाउंड का आपस में कंपैरिजन करें, दोनों में ये जो नाइट्रोजन है ये sp2 hybridise होती है और दोनों नाइट्रोजन का जो लोन पेयर होता है वो लोकलाइज होता है, फिर भी ये वाला कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बेस कैसे हो गया? इसका मेन रीजन है कि कभी भी रेजोनेंस के थ्रू पाई इलेक्ट्रॉन का डोनेशन होता है और किसी एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है तो वो स्ट्रॉन्ग बेस बन जाता है, क्योंकि इसमें जो रिंग के बाहर वाला नाइट्रोजन है ये नाइट्रोजन भी sp2 होता है और ये रिंग के अंदर माइग्रेट करता है, जिससे इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है और जैसे ही इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होती है ये कंपाउंड इस कंपाउंड से स्ट्रॉन्ग बेस बन जाता है। अब बात करते हैं अमाइड की। किसी भी कंपाउंड में जब C double bond O group और नाइट्रोजन एटम एडजेसेंट होते हैं तो ऐसे कंपाउंड को हम अमाइड कहते हैं। अमाइड में हमारे पास नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर होता है जबकि ऑक्सीजन पर दो लोन पेयर होता है। इसका मतलब ये है इस कंपाउंड में नाइट्रोजन एटम या फिर ऑक्सीजन एटम दोनों ही बेसिक साइट हो सकती हैं। तो इसमें से कौन सी बेसिक साइट होगी और कौन सा एटम एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन देगा, इसलिए हम दोनों को ही ऐसा एज्यूम करते हैं कि एक केस में एन ने इलेक्ट्रॉन दिए हैं और एक केस में ऑक्सीजन ने एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन दिए हैं। पहली पॉसिबिलिटी में एमाइड का नाइट्रोजन एटम डोनर बनता है और जब नाइट्रोजन एटम से इस एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन दिए जाते हैं तो इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है और इस बेस से इसका कंजुगेट एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है। दूसरी पॉसिबिलिटी में जिसमें ऑक्सीजन डोनर बनता है तो ये ऑक्सीजन इस एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन देता है, जिस कारण से इस ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है और ये इसका कॉन्जुगेट एसिड बन जाता है। अब इन दोनों कॉन्जुगेट एसिड में से जो ज़्यादा स्टेबल होगा रिएक्शन या एसिड बेस में वो साइट ज़्यादा बेसिक बनेगी। चूंकि इस कंजुगेट बेस में C double bond O group present है और इसकी पोलैरिटी के कारण ऑक्सीजन पर डेल नेगेटिव चार्ज और कार्बन पर डेल पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन ये इधर माइग्रेट करते हैं इसके कार्बन पर प्योर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है।
इसी तरह से इस कंजुगेट एसिड में भी ऑक्सीजन हायर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को ये अपनी तरफ विड्रॉल करता है और अपनी तरफ विड्रॉल करने के कारण इस कार्बन पर भी पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो जाती है। अब इन दोनों में से कौन ज़्यादा स्टेबल है? अगर हम इसको देखें तो इसमें एक तो चार्ज ज़्यादा है, दूसरा यहाँ पर दो पॉजिटिव चार्ज एडजेसेंट है, जबकि यहाँ पर सिर्फ एक पॉजिटिव चार्ज ही है। इस कारण से दो सेम चार्ज एडजेसेंट होने के कारण इस आरएस में बहुत ज़्यादा रिपल्शन होगा और रिपल्शन होने से इसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। और जब कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है तो कभी भी रिएक्शन वो रूट को फॉलो नहीं करती है, या हम ऐसा कह लें इस रिएक्शन में कभी भी नाइट्रोजन एटम डोनर नहीं बन सकता, क्योंकि इसमें ये स्ट्रक्चर जो है बिल्कुल स्टेबल है और ये कार्बोकैटायन अब नाइट्रोजन के लोन पेयर या फिर ऑक्सीजन के लोन पेयर दोनों से ही स्टेबलाइज हो सकता है और इसी कारण से रिएक्शन जो है ये सेकंड रूट को फॉलो करती है, यानी कि इसमें ऑक्सीजन जो होगा वो डोनर की तरह काम करेगा। इसको हम इस तरह से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एमाइड का जो C double bond O group होता है ये माइनस एम इफेक्ट शो करता है और इसका N H two plus M effect show करता है, यानी ये इलेक्ट्रॉन इस तरह से अमाइड में सी डबल बॉन्ड ओ पर माइग्रेट करते हैं, जिससे इस ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है जबकि नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है। इसलिए इन दोनों में से ऑक्सीजन स्ट्रॉन्ग बेस होता है और जिसको हम इसके कॉन्जुगेट एसिड की स्टेबिलिटी से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसी कारण से अगर एमाइड और अमीन्स की बेसिसिटी को आपस में कंपेयर किया जाए तो amines are stronger base than amide. ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है इनके नाइट्रोजन एटम पर प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से। यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी वो इस सी डबल बॉन्ड ओ के माइनस एम इफेक्ट से डिक्रीज हो जाएगी, जबकि यहाँ पर जो जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी वो इस आर ग्रुप के इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट से इंक्रीज हो जाएगी। यानी इस कारण से इसमें अमीन के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होने के कारण अमीन एमाइड के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्ग बेस होता है। अब हम इन तीन कंपाउंड की बेसिसिटी को कंपेयर करते हैं। यहाँ पर एलिफेटिक अमीन है, ये एरोमेटिक अमीन एनिलीन है और ये हमारे पास एरोमेटिक एमाइड है। अब इन तीनों कंपाउंड की बेसिसिटी को कंपेयर करने के लिए इन नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कंसिडर करते हैं। कंपाउंड थर्ड में जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो कीटो ग्रुप के साथ कंजुगेशन में रहता है। इसके साथ साथ ये नाइट्रोजन का लोन पेयर बेंजीन में भी कंजुगेशन में इन्वॉल्व हो सकता है, जबकि कंपाउंड सेकंड यानी एनिलीन में नाइट्रोजन का लोन पेयर केवल बेंजीन में ही माइग्रेट करता है। इसी तरह कंपाउंड फर्स्ट में यहाँ पर sp3 hybridise carbon होने के कारण इसमें कंजुगेशन प्रेजेंट नहीं होता और ये नाइट्रोजन का जो लोन पेयर होता है वो लोकलाइज होता है। तो इन तीनों में से हम एक चीज़ तो कह सकते हैं कि इन दोनों कंपाउंड के नाइट्रोजन का लोन पेयर डीलोकलाइज हो रहा है, जबकि कंपाउंड फर्स्ट के नाइट्रोजन का लोन पेयर लोकलाइज है। तो इन तीनों में से जो कंपाउंड फर्स्ट होगा उसके नाइट्रोजन पे सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी।
ठीक है, अब बात करते हैं सेकंड और थर्ड में कैसे डिसाइड करें। सेकंड में ये इलेक्ट्रॉन केवल बेंजीन में ही माइग्रेट करते हैं, जबकि थर्ड में ये इलेक्ट्रॉन दोनों तरफ माइग्रेट कर सकते हैं। इसलिए इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एनिलीन के नाइट्रोजन के कंपैरिजन में और भी ज्यादा डिक्रीज हो जाएगी। तो सेकंड नंबर और थर्ड नंबर कंपाउंड में जो सेकंड नंबर का कंपाउंड होगा उस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी और थर्ड नंबर कंपाउंड के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे कम हो जाएगी। चूंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उस एटम, डोनर एटम की बेसिसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, तो इस कंपाउंड में बेसिसिटी का भी ऑर्डर वही आएगा जो इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का आएगा। अब बात करते हैं एस आई आर की। किसी भी कंपाउंड में स्टेरिक इनहिबिशन के कारण रेजोनेंस नहीं हो पाता, तो ऐसे फिनोमिना को हम एस आई आर कहते हैं। इसको हम डिटेल में सेपरेट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। और इन दोनों कंपाउंड में से इसमें एस आई आर होने के कारण इसकी बेसिसिटी इंक्रीज हो जाती है। अगर आप एस आई आर के बारे में ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हैं तो इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप एस आई आर का वीडियो देख सकते हैं। इस एग्जाम्पल में हमारे पास एक एनिलीन है, दूसरा हमारे पास ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन है। जनरली इसमें आर की वैल्यू मिथाइल या एल्काइल ग्रुप होते हैं। इन दोनों में अगर बेसिसिटी की बात करी जाए तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट के कारण ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन को स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए था, बट इसमें एस आई पी यानी स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ प्रोटोनेशन के कारण ortho substituted aniline strong base ना बनके एनिलीन से वीक बेस बन जाता है और इस पूरे फिनोमेना को हम एस आई पी यानी स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ प्रोटोनेशन कहते हैं। स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ प्रोटोनेशन और S I R steric inhibition of resonance दोनों को हमने डिटेल में पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं, तो आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर एसिड बेस का जो फोल्डर है उसमें इन दोनों कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में समझ सकते हैं। तो गाइज आई होप इस वीडियो लेक्चर में नाइट्रोजनस बेस में बेसिसिटी कैसे डिटरमाइन करते हैं, कैसे उसको पीकेबी या पीकेए वैल्यू के साथ कोरिलेट करते हुए आपने बहुत अच्छे से सीखा होगा। क्योंकि ये नाइट्रोजनस बेस की सीरीज का पार्ट फर्स्ट था, अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन की बेसिसिटी को डिस्कस करेंगे।